हेलो दोस्तों, ये है Stock Market Paradise. आज हम जिस स्टॉक की बात करने वाले हैं ये आपको दिखेगा, यहाँ पे दिखेगा फाइबर केबल में। फाइबर केबल कौन सी होती है? अगर आपने इंटरनेट यूज किया हो, ब्रॉडबैंड अगर आपने लगवाया हो, एयरटेल का, जियो का, जिसका भी आपने लगवाया हो, बीएसएनएल का, तो यहाँ पे आपने देखा होगा कि एक केबल आती है जो कि आपके यहाँ पे जो राउटर होता है उसको कनेक्ट करती है, फिर वहाँ से आपको WiFi के सिग्नल मिलते हैं। तो जो ये केबल होती है इसे कहते हैं फाइबर केबल। फाइबर केबल कैसे होती है? इसमें एक थोड़े छोटे छोटे बहुत पतले पतले यहाँ पे तार होते हैं और वो कांच के बने होते हैं, ग्लास के बने होते हैं। बहुत ज़्यादा ये स्पीड में डेटा ट्रांसफ़र करते हैं, बहुत ही स्पीड में। तो ये जो फाइबर केबल है, ये जो company बनाती है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। जो company फाइबर केबल बनाती है, अब आप यूँ समझिए कि आपके यहाँ पे कितने फाइबर केबल लगे हुए हैं, कितने लगे, कितने ब्रॉडबैंड लगे हुए हैं आपके एरिए में? नहीं लगे ना ज़्यादा, क्योंकि लगेंगे, आने वाले टाइम में लगेंगे। जो company का यहाँ पे आप देखोगे टारगेट है 2023 तक यहाँ पे 10,000 करोड़ का यहाँ पे इनका रेवेन्यू जनरेट करने का, इतना ज़्यादा 10,000 करोड़ का बहुत ज़्यादा होता है। और अभी company कितना कर रही है? 800 करोड़। तो देखिए कितनी ज़्यादा ग्रोथ करने की इनकी प्लानिंग है केवल तीन सालों में। तीन सालों में ये चाहते हैं कि हम इतना जब रेवेन्यू जनरेट करें, तो इसका अगर इन्होंने 50% भी कर लिया तो बहुत हो जाएगा, इतना हो जाएगा कि आपको जो प्रॉफिट मिलेगा वो आपको माला माल कर देगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होती हैं कि company का टारगेट क्या है, एक्चुअली company किस तरीके से काम कर रही है, क्या इनोवेशन ये ला रही है। देखिए किसी ने कहा है, किसी इन्वेस्टर ने कहा है, बहुत बड़े इन्वेस्टर ने कहा है कि जब तक किसी company में इनोवेशन नहीं होता है आपको उसमें रुपया नहीं लगाना चाहिए। जिस company में इनोवेशन होता है आपको उसे छोड़ना नहीं चाहिए। तो दोनों चीज़ें आप समझिए ज़रा, इनोवेशन बहुत ज़रूरी है किसी company को ग्रोथ करने के लिए। अब यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं आइडिया का। जैसे आइडिया केवल इनोवेशन पे नहीं जाती थी, केवल एडवर्टाइजमेंट पे जाती थी, तो वहीं पे रह गई, वो नीचे ही गिरती चली गई। लेकिन अगर यहाँ पे देखें एयरटेल, ये बहुत ज़्यादा इनोवेशन में थी, इसलिए जियो को ये टक्कर दे रही है, और अब तो जियो को इसने मात भी दे दी है। जियो जो है वो इनोवेशन के साथ ही आई थी। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। अब यहाँ पे अगर पहले की बात करें तो और भी आपको जो टेलीकॉम सिम्स थी वो आपको देखने को मिलती थी, लेकिन वो भी उनकी इनोवेशन ही नहीं था, तो वो इनके आगे नहीं टिक पाई आइडिया और एयरटेल के आगे। तो यही चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं कि जब तक company में इनोवेशन ना हो आपको उसमें इन्वेस्ट नहीं करना है, और अगर company में इनोवेशन हो तो आपको उसे छोड़ना भी नहीं है, क्योंकि वो लॉन्ग रन में आपको बहुत बढ़िया प्रॉफिट देने वाली है। जब company खुद ही अपनी ग्रोथ करना चाहती है तो उसे रोकेगा कौन फिर। तो यहाँ पे देखते हैं हम किस तरीके से company हमें देखने को मिलती है। यहाँ पे देखिए company जो है ऑप्टिकल फाइबर बनाती है और जो कनेक्टिविटी पोर्टफोलियो इनका ये कंप्लीट हो गया है। स्टेलर फाइबर, सेलेस्टा केबल और भी बहुत सारी ये किट बनाती है। तो कंपनी के पास बहुत ज़्यादा, अगर आप देखोगे यहाँ पे बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है कंपनी के पास, क्योंकि आने वाले टाइम में ये बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस देने वाली है आपको। यहाँ पे देखिए एयरटेल का अगर आपने ब्रॉडबैंड लगवाया हो, एयरटेल का इंटरनेट लगवाया हो, तो आपने देखा होगा कि जो फाइबर केबल है उसके द्वारा आपको इंटरनेट दिया जाता है। तो ये एयरटेल के भी साथ काम करती है। एस टी एल जो है ये end to end fibre roll out है और मल्टीपल स्टेट में ये अभी तक सर्विस ला चुकी है और एयरटेल के साथ इसकी बहुत अच्छी यहाँ पे डील है। तो ये आपको देखने को मिलता है एस टी एल में, यानी कि जो फाइबर केबल बनाती है। देखिए अगर और अच्छे से इसे समझें कि यहाँ पे हमें किस तरीके से ऑर्डर बुक वैल्यू देखने को मिलती है, तो ऑर्डर बुक का देखें आप किस तरीके से देखने को मिलती है। देखिए ऑर्डर बढ़ते ही जा रहे हैं, यहाँ पे थोड़े ही सही लेकिन बढ़ते ही जा रहे हैं। तो ओपन ऑर्डर बुक में भी आपको बहुत ही बढ़िया यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो ये देखिए यहाँ पे 21 में क्या है, 2021 में 1501 करोड़ का है ऑर्डर बुक स्प्रेड इतना है, लेकिन इनका टारगेट क्या है 22 में 5470। कितनी मैसिव ग्रोथ है ये, कितनी मैसिवली। और ये जो है ट्वेंटी थर्टी, ट्वेंटी थर्ड का है और ये इसको भी बियॉन्ड जाएंगे, लेकिन ये अभी इन्होंने टारगेट रखा हुआ है। तो कंपनी जो है वो बहुत ही अच्छे आपने मैनेज किए हुए हैं सारी चीज़ें। अगर यहाँ पे देखें कि किस तरीके से हमें डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलता है, तो यहाँ पे देखिए जियोग्राफिकल अगर डिस्ट्रीब्यूशन देखें रेवेन्यूज़ में, जो कि करोड़ों में देखने को मिलेगा, 65% इंडिया के पास है, 65% डिस्ट्रीब्यूशन इंडिया है और 27% ई एम ई ए देखने को मिलेंगे और अमेरिका से देखने को मिलेंगे आपको 3%। तो ये 2020 का है डेटा, 2020 का। अगर यहाँ पे देखें 2021 में तो ये आपको देखिए 56% यहाँ पे इंडिया का है, यहाँ पे देखिए 33% ई एम ई ए का है। तो बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलता है कंपनी का। तो मिक्स बैलेंस आपको देखने को मिलेगा कंपनी की तरफ से। अगर रेवेन्यू में यहाँ पे बात करें तो रेवेन्यू देखिए कंपनी का जो रेवेन्यू है वो लगातार ग्रोथ कर रहा है। यहाँ पे ज़रूर आपको थोड़ा सा डिप देखने को मिलेगा because of lockdown. यहाँ पे सर्विसेज बहुत ज़्यादा कम हो गई थी और यहाँ के बाद फिर देखिए कितना ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिला है, बहुत ही ज़्यादा। रेवेन्यू जो है वो आपको 1314 करोड़ का देखने को मिलता है क्वार्टर थर्ड में, जो कि बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छा यहाँ पे काम कर रही है कंपनी, बहुत ही अच्छे तरीके से बैलेंस की हुई है इसने सारी चीज़ें। अगर यहाँ पे हम देखें कि किस तरीके से हमें जो रिजल्ट है वो देखने को मिलते हैं और जो क्वार्टरली रिजल्ट है, तो यहाँ पे देखिए रेवेन्यू जो है 876 करोड़ था क्वार्टर वन में, 1160 हुआ क्वार्टर टू में, क्वार्टर थ्री में हुआ 1314।
तो देखिए ये तो क्वार्टरली ही इतना मैसिव ग्रोथ कर रहे हैं, तो यहाँ ईयर ऑन ईयर तो बहुत बढ़िया चल रहा है। ईयर ऑन ईयर आपको 2020 की वजह से यहाँ पे थोड़ा सा डाउन देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा हैवी में आपको देखने को नहीं मिलेगा कि बहुत ज़्यादा हाई लगा दिया हो कंपनी ने, लेकिन कंपनी जो है ग्रोथ कर रही है धीरे धीरे ही सही, लेकिन इससे धीरे नहीं बोलते, इससे बहुत तेज़ बोलते हैं, क्योंकि कंपनी जो है मैसिवली ग्रोथ यहाँ पे कर रही है। अगर ग्रोथ देखें क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो आपको 13% देखने को मिलता है, 13% बहुत होता है क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ, और ये आपको बहुत ही कम कंपनीज में देखने को मिलती है। एबिटा अगर देखें तो 131 करोड़, यहाँ पे 212, 238, ये भी आपको एक quarter on quarter to twelve percent का यहाँ पे इंक्रीज देती है। डेप्रिसिएशन तो ये आपको चौहत्तर करोड़, बयासी करोड़ और अड़सठ करोड़ डेप्रिसिएशन यहाँ से जो रेवेन्यू होता है उसमें से माइनस किया जाता है। तो अगर सारा कुछ निकाल लें तो यहाँ पे नेट इनकम अगर हम देखें तो यहाँ पे छः करोड़ की है, यहाँ पे 58 करोड़ की, कितना मैसिवली यहाँ पे इन्होंने प्रॉफिट बनाया है। फिर यहाँ पे देखिए 87 करोड़ की, बहुत मैसिवली क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो 48% का इन्होंने यहाँ पे इंक्रीज देखा है यहाँ पे रिजल्ट में क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो कंपनी जो है वो बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर रही है। लेकिन यहाँ पे विजन देखिए कंपनी का, ये तो हमने देखा रिजल्ट, अब विजन देखिए कि कंपनी और क्या चाहती है। तो कंपनी क्या चाहती है, 2023 तक ये चाहती है कि हमारा रेवेन्यू 10,000 करोड़ का हो जाए। देखिए यहाँ पे समझिए कितना है इनका रेवेन्यू, 1314 करोड़, और कंपनी का क्या प्लान है कि 2023 तक हमारा जो रेवेन्यू है 10,000 करोड़ का हो जाए। तो कंपनी बहुत ज़्यादा ग्रोथ के लिए काम कर रही है, बहुत मैसिव ग्रोथ यहाँ पे कंपनी को चाहिए, उसके लिए ये काम कर रही है। जो आप कंपनी में ग्रोथ देखोगे वो आपको देखने को मिल भी सकती है, क्योंकि जो ज़्यादातर एरिया आपको देखेंगे वो यहाँ पे फाइबर केबल से कनेक्टेड नहीं है। बहुत एरिया आपको ऐसे देखेंगे कि जो फाइबर कनेक्टेड नहीं है। अगर आर ओ सी देखें तो आपको 20% से ये ज़्यादा देखने को मिलती है, और नेट डेप्ट या इक्विटी देखें तो ये 0.5 से आपको कम देखने को मिलती है। तो ये देखा हमने कंपनी के बारे में और अच्छे से समझते हैं। ऑर्डर बुक अगर हम यहाँ पे समझें कि किस तरीके से ऑर्डर बुक देखने को मिलती है, तो यहाँ पे देखिए 10,700 करोड़ वर्थ के जो ऑर्डर हैं वो इस कंपनी को मिले हुए हैं, प्रेजेंटली इसके पास हैं, जिसमें से ये केवल 5,500 करोड़ के ही जो कि फिस्कल ईयर 2022 में कर पाएगी, तो जो इतने कर पाएगी, तो ये बहुत अच्छा आपको देखने को मिलता है, क्योंकि कंपनी जो है वो लगातार अपने जो ऑर्डर हैं उनको डिलीवर कर रही है अच्छे तरीके से, सब कुछ मैनेज कर रही है। कंपनी का जो रेवेन्यू है वो बढ़ता ही जा रहा है। तो 5500 यहाँ पे और बचे हुए हैं, सत दस हज़ार सात सौ करोड़ में से अगर जो भी बचे हुए हैं वो उन्होंने कर दिए हैं डिलीवर, और 5500 करोड़ यहाँ पे कंपनी ने डिलीवर करेगी 2022 में।
यहाँ पे अगर सिटीजन नेटवर्क्स देखें तो 34 परसेंट आपको देखने को मिलते हैं सिटीजन नेटवर्क्स, एंटरप्राइजेज देखने को मिलते हैं 18 परसेंट। जियोग्राफिकल अगर प्रेजेंस की बात करें तो ये कंपनी आपको यूएसए में, मैक्सिको में, Brazil, UAE, China, Russia, Indonesia, UK, Switzerland, Italy, France और भी देशों में देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे इंडिया में भी आपको ये देखने को मिलेगी। Presently India accounts for 66 percent of total revenues. क्यों? क्योंकि इंडिया बहुत बड़ा इकॉनमी बन चुका है, बनेगा नहीं, बन चुका है और आने वाले टाइम में ये और बन जाएगा, बहुत ऊपर जाने वाला है। तो sixty sixty six percent total revenue इस कंपनी को कहाँ से मिलता है? इंडिया से। और हम कहाँ पे रहते हैं? इंडिया के। अरे तो हमें ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट क्यों नहीं करना चाहिए जो कंपनी इतना ज़्यादा प्रॉफिट बना रही है हमारे इंडिया से? तो हमें इंडियन को यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? सिक्सटी सिक्स परसेंट रेवेन्यू बहुत होता है। और अगर ई एम ई ए में देखें तो ट्वेंटी सेवन परसेंट रेवेन्यू यहाँ से जनरेट होता है, थ्री परसेंट अमेरिका से, टू परसेंट चाइना से और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से यहाँ पे होता है थ्री परसेंट। तो बहुत बढ़िया यहाँ पे आपको रेवेन्यू देखने को मिलता है कंपनी का। अगर यहीं पे हम देखें कि किस तरीके से आपको मार्केट पोजीशन देखने को मिलती है तो यहाँ पे देखिए 45 परसेंट यहाँ पे मार्केट शेयर है कंपनी के पास, जो कि इंडियन ऑप्टिकल फाइबर और ऑप्टिकल फाइबर केबल में आपको देखने को मिलेगा। ऑप्टिकल फाइबर और ऑप्टिकल फाइबर केबल बहुत ज़्यादा और आ, आपको बिछाने की ज़रूरत होगी। देखिए एक शहर दूसरे कनेक्ट दूसरे शहर से तभी कनेक्ट है जब दोनों एक ही आपको एक ही टाइप के देखने को मिलेंगे, यानी कि दोनों स्मार्ट हैं तो दोनों कनेक्टेड हैं। अगर कोई एरिया थोड़ा सा छोटा है और कोई बहुत बड़ा है तो ये कनेक्टेड नहीं है, ये इनके पास फाइबर नहीं है, इनके पास फाइबर है। और आप देखेंगे कि कई तो ऐसी कम ऐसे शहर हैं कि जिनमें इस एरिया में फाइबर नहीं है, इसमें नहीं है और बाकियों में है। तो ये भी आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। इसकी वजह से ये कंपनी के पास बहुत ज़्यादा मैसिव यहाँ पे ग्रोथ करने का यहाँ पे पोटेंशियल है। तो कंपनी के पास बहुत बढ़िया यहाँ पे चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। अगर यहाँ पे प्रोडक्ट की बात करें तो ग्लास प्रीफॉर्म बनाती है, जो कि Optical Interconnect प्रोडक्ट होते हैं। Glass preform, optical fibre, optical and speciality cable, optical interconnect kits, virtually access. अगर प्रोडक्ट की बात करें तो प्रोग, प्रोग्रामेबल जो FTTx होते हैं वो बनाती है, वर्चुअलाइज्ड रैन होते हैं, रैन इंटेलिजेंट कंट्रोलर होते हैं। नेटवर्क सॉल्यूशन प्रोडक्ट की बात करें तो digital BSS platform, network operation platform. तो कंपनी के पास मैसिवली आपको यहाँ पे प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे। डाइवर्सिटी है इनके पास प्रोडक्ट की, जो कि आपको फाइबर में देखने को मिलेंगे। अगर यहीं पे हम बात कर लें मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ की, किस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ देखने को मिलती हैं कंपनी के पास, तो कंपनी जो है सात मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है इंडिया में, सॉरी सात मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी हैं जो कि आपको इंडिया, चाइना, इटली, ब्राज़ील और में देखने को आपको मिलेंगी। और इनकी जो कैपेसिटी है वो आपको 15 million F K M optical fibre देखने को मिलेगी। आर एन डी कैपेबिलिटीज़ अगर देखें कि किस तरीके से यहाँ पे इनोवेशन सेंटर है कंपनी के पास, तो यहाँ पे देखिए कंपनी के पास 450 पेटेंट है ऑप्टिकल कनेक्टिविटी में, पेटेंट है।
यानी कि उनमें काम केवल ये कंपनी कर सकती है, इन्हीं के पास पेटेंट है। Network software and services and access solution में इनके पास पेटेंट है और चार इनोवेशन सेंटर हैं। तो बहुत बढ़िया चीज़ है ये, क्योंकि पेटेंट जिस कंपनी के पास होता है वो आने वाले टाइम में ग्रोथ ही करती है, क्योंकि उसका जो पेटेंट है वो उसका ही रहेगा हमेशा, कोई उसको चुरा नहीं सकता। और अगर कोई यूज कर भी लेता है तो उसको फिर फाइन देना पड़ेगा। तो कोई भी यहाँ पे चोरी की चीज़ें यूज नहीं करता है। अगर यहाँ पे हम देखें और इस जो कि स्टॉक का हम पूरे तरीके से अगर देखें कि किस तरीके से हमें स्टॉक प्राइस देखने को मिलता है, मार्केट कैप देखिए बारह हज़ार संतानवे करोड़ का देखने को मिलता है। तीन सौ चार रुपये का यहाँ पे करंट प्राइस चल रहा है, जो कि बुक वैल्यू है इसकी fifty two point two rupees. Stock का पी रेशियो देखें ट्वेंटी एट आपको देखने को मिलता है। आर ओ सी यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट टू परसेंट है। R O E return on equity fourteen percent, बहुत बढ़िया है। डिविडेंड भी ये कंपनी देती है। एक शेयर की फेस वैल्यू दो रुपये, फिफ्टी टू वीक का अगर हाई देखें तो तीन सौ अठारह और लो एक सौ चवालीस रुपये। तो आपको इस तरीके से चीज़ें देखने को मिलती हैं। क्वार्टरली अगर बात करें तो ये हमने वैसे तो क्वार्टरली आपको बात आ, सारी चीज़ें देखा ही नहीं है। यहाँ पे देखिए प्रॉफिट बनाती है कंपनी, चाहे लॉकडाउन लगे या ना लगे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस हाँ, सेल्स ज़रूर कम हो जाएंगी लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा यहाँ पे रेवेन्यू में, नेट प्रॉफिट में कोई यहाँ पे चेंजेज नहीं है। देखिए कितने बेहतरीन तरीके से कंपनी बैलेंस किए हुए हैं अपने सेल्स को और एक्सपेंसेस को। तो यहाँ पे company over year on year आपको नेट प्रॉफिट में ही देखने को मिलेगी। अगर एनालिसिस की बात करें तो कंपनी बहुत बढ़िया आपको रिटर्न देखती है, रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत बढ़िया है, जो कि आपको तीन साल में twenty four point three four percent का देखने को मिलता है। कंपनी बहुत ही हेल्दी डिविडेंड पे आउट करती है, जो कि twenty eight point eight one rupees का है। तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत बढ़िया देखने को मिलती हैं कंपनी में। अगर बैलेंस शीट की बात करें यहाँ पे तो कंपनी के पास यहाँ पे आपको देखिए ये 79 करोड़ का आपको शेयर कैपिटल देखने को मिलेगा। रिजर्व है कंपनी के पास ऑलमोस्ट 2000 करोड़ के और 3500 के यहाँ पे ऑलमोस्ट आपको बोरोइंग देखने को मिलती है। तो हाँ, बोरोइंग है कंपनी के पास, लेकिन जो कंपनी के पास प्रॉफिट होता है उससे ये नहीं है कि ये कंपनी बोरोइंग निकाल नहीं सकती, चुका सकती है। अगर कंपनी चाहे तो एक साल में ये पूरे चुका सकती है। तो यहाँ पे थोड़ी सी आपको बोरोइंग देखने को ज़रूर मिलती है, लेकिन कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है ये। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए प्रमोटर्स आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे fifty four point two four percent, six point three आपको फॉरेन इन्वेस्टर देखने को मिलेंगे, टेन परसेंट आपको डोमेस्टिक इन्वेस्टर देखने को मिलेंगे और twenty nine point three six percent आपको यहाँ पे पब्लिक देखने को मिलेगी। तो अब क्वेश्चन आता है कि क्या हमें इसमें अप्लाई करना चाहिए, यानी कि इन्वेस्ट करना चाहिए, क्या हमें इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए? क्योंकि फाइबर केबल जो है, अब आप सोचोगे केबल यार केबल में क्या ही बिजनेस होगा, बहुत बड़ा बिजनेस होता है, आपको पता नहीं है। एक बार आप हैवल्स का यहाँ पे स्टॉक प्राइस देखिए कि ये कहाँ से कहाँ पहुँच गया है। एक बार आप पॉलीकैब का यहाँ पे स्टॉक प्राइस देखिए कहाँ पे कहाँ पहुँच गया है।
तो ये केबल ही बनाती हैं, लेकिन केबल में बहुत बड़ा बिजनेस है। अब ये क्या है, ये केबल वो लाइट वाले केबल बनाती हैं। ये जो कंपनी की हमने बात की है ये फाइबर केबल बनाती है, यानी कि इंटरनेट से जो कनेक्ट होते हैं वायर, वो इंटरनेट जहाँ पे पहुँचाया जाता है वहाँ पे फाइबर केबल की ज़रूरत पड़ती है। इसीलिए आपको इसमें बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखने वाली है, क्योंकि जहाँ पे अभी आप देखोगे आपको फाइबर केबल बिछी हुई नहीं दिखेंगी, आपको 10% ही एरिए में आपको फाइबर केबल बिछी हुई देखने को मिलेंगी। और कंपनी जो है उसके पास बहुत ज़्यादा ऑर्डर्स आते हैं और आने वाले टाइम में इसका जो विजन है वो तो बहुत ही मैसिव है, जो कि टेन थाउजेंड करोड़ रेवेन्यू का यहाँ पे देखने को मिलता है। टेन थाउजेंड करोड़, वो भी आठ सौ करोड़ से डायरेक्ट उछाल, तो ये बहुत मैसिव है। अगर इसका इसने फिफ्टी परसेंट भी यानी कि पाँच हज़ार करोड़ भी अगर कर लिया तो आप बहुत अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट बनाने वाले हो। तो कंपनी बहुत ही बढ़िया परफॉर्म कर रही है और लॉन्ग टर्म के लिए आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। बहुत बढ़िया आपको कंपनी ये देखने को मिलती है। तो लॉन्ग टर्म के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी आपको प्रॉफिट ही देने वाली है लॉन्ग रन में। अगर यहाँ पे हम देखिए एक चीज़ और देख लेते हैं, चार्ट पैटर्न अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए कंपनी किस तरीके से ग्रोथ की हुई है कंपनी ने। अगर तीन साल की बात करें तो देखिए यहाँ पे सिक्सटी थ्री पे यहाँ पे डिप हुआ था ट्वेंटी ट्वेंटी में बिकॉज ऑफ लॉकडाउन. फिर देखिए कंपनी कभी भी नीचे नहीं गई, डायरेक्ट ऊपर ही जाती हुई आपको नज़र आ रही है, क्योंकि यहाँ पे बहुत मैसिवली ग्रोथ हो रही है। तो कंपनी अभी भी ऊपर जाती हुई आपको देखने को मिलेगी और हो सकता है कि ये आने वाले एक साल में ही आपको बहुत बड़ा यहाँ पे प्रॉफिट दे दे। तो हाँ, कंपनी में बहुत ज़्यादा यहाँ पे पोटेंशियल है ग्रोथ करने का और बहुत ही ज़्यादा फंडामेंटली ये कंपनी स्ट्रॉन्ग देखने को मिलती है।